हुआ है गाई से काई सभी कसुभे थे मेरा यूट्यूब चैनल हुआ सो हाज हम सिखने वाले हूँ हHow to draw a pentagon use special method ठीके तो जो हम method सिखने वाले उसे हम THREE circle method भी कह सकते है क्योंकि उसमें THREE तीन सरकल का यूज होता है ठीक है तो सबसे पहले हमें अगर special method से pentagon बनाना होता है तो अगर question हमें ऐसा पूछा जाता है तो हमें एक pentagon की एक side की size जोए दी रही दी होगी ठीक है तो हमें suppose दिया है 50 mm size मतलब की 5 cm size ठीक है तो हम 5 cm size ले लेते हैं एक line draw करते हैं 5 cm की ठीक है यह हो करें नेमिंग देते हैं ए और यह बी ठीक है तो अब हमें क्या करना है यही ab distance जो है वह हमें हमारे compose में लेना है तो ठीक है ले लेते हैं लेने के बाद क्या करना है इस a point पे रखना है a point पे रखकर कुछ इस तरीके से हम एक circle draw करेंगे ठीक है उसके बाद भी पॉइंट पे रखकर इस तरीके से एक circle draw करेंगे अब यह हो गए हमारे दो सरकल अब यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करने हमें इस लाइन को जो ए भी लाइन ही उसे बाइसे करना है तो बाइसे करने के लिए आपको पता है क्या करना होता है तो हम क्या करते हैं इन दोनों पॉइंट को चोड़ लेते हैं कुछ इस तरीके से तो इससे नेमिंग देते हैं यह होगा है हमारा P और यह होगा Q ठीक है तो अब क्या करना है यह जो Q पॉइंट है यहाँ पे हमें ग्राइन कंपाश रखना है और A तक का डिस्टन्स करना है है यह हो जाएंगा हमारे तीन सिर्कल इसे हम पेंटागोन बाइ ठ्री सर्कल मेथड़ भी कहते है ठीक है तो अब क्या करना है हम यहाँ पे यहाँ पी पॉइंट हमें मिलेगा ठीक है तो यहाँ पे एक पॉइंट मिलेगा इसे हम आर नेम देदे और इसे देदे ये इस ठीक है तो अब हमें क्या करना है इस R से लेकर इस पॉ 연 से इसे हम इस पॉ 연 को M नाम देटे ठीक है M naming देटे अब इस पॉ 연 से M पॉ 연 से लेकर इस Circle तक हमें एक Line Draw करनी ठीक है कुछ इस तरीके से उसके बाद एसाई यम यस से लेकर आगे की सरकल तक हमें एक लाइन ड्रॉ करेंगे ठीक है अब यह देखो ए और बी इस पॉइंट को हम सी नाम देते हैं ठीक है सी पॉइंट ए बी डिस्टंस हमें कमपॉस में लेना है हमारी जो भी है तो सी पॉइंट पे रखकर उपर एक आर्क ड्रॉ करेंगे उपर की तरब कुछ इस तरीके से ठीक है तो और उसके बाद इस पॉइंट पे रखेंगे और यहाँ पे एक आर्क ड्रॉ करेंगे उपर की तरब तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिल जाएगा ठीक है तो अब इन सभी पॉइंट को जोड लेते हैं और हमारा पेंटागोन हो जाएगा ठीक है तो वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब ज़रूर करना यह हमारा बन चुका है पेंटागोन इसे हम स्पेशल मेथड भी कह थे और थ्री सरकल मेथड भी कह थे क्योंकि यह इसमें तीन सरकल का यूज हुआ है ठीक है तो A, B, C यह होगा हमारा D और यह होगा E ठीक है तो यह स्वागी है